हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे और पढ़ रहे होंगे, क्योंकि लास्ट क्लास में जो मैंने पढ़ने को दिया था आपको, मैंने जानबूझ के बोला था कि पढ़ के ज़रूर आना, क्योंकि वो थोड़ा इम्पोर्टेंट है, इसलिए क्योंकि वो बुक्स में जनरली नहीं दे रखा है, ठीक है, इसलिए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लस वो थोड़ा सा टेक्निकल था, इससे पहले वाला जो भी हमने पढ़ा था ऑडिट में वो ज़्यादातर थियोरेटिकल था, कल वाला थोड़ा टेक्निकल था, ठीक है। <coughs> चलो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। एक बार पिछला वाला रिवाइज कर लें जल्दी से, बहुत ही तेज़ी से। कहाँ था लास्ट क्लास में? <coughs> कंपनी ऑडिट। चलो दोस्तों, सबसे पहले था हमारा क्वालिफिकेशन ऑफ auditor. Auditor बनने के लिए क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए? प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट होना चाहिए, यानी उसके पास सीओपी होनी चाहिए, यानी सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस का सर, आ, मतलब प्रैक्टिस करने का एक सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि उसे आईसीएआई यानी इंस्टीट्यूट से मिलता है। अगर अकेला बंदा है तो उस अकेले के पास सीओपी होना चाहिए, और अगर वो चार पांच सीए मिल के अपनी एक फर्म बना रहे हैं तो उन सब के पास मेजॉरिटी ऑफ मतलब सबके पास सीओपी होना चाहिए, ठीक है, और सारे सीए होने चाहिए, तो बेसिक बात है। दूसरा हेडिंग क्या था? डिस्क्वालिफिकेशन। <coughs> ये ज़्यादा टेक्निकल हो गया था, इसका मैंने अगला पेज शायद चेंज करा दिया है। देखो पिछले लास्ट टाइम कुछ गड़बड़ी थी, वो मैंने चेंज करा दिया है। तो जो पिछली क्लास में हो सकता है उन लोगों को लगा कि ये वाला पेज थोड़ा चेंज है, तो ये मैंने अपडेट करा दिया है क्योंकि वो डुप्लीकेट पॉइंट्स आ रहे थे, ठीक है। <clears throat> चलो डिस्क्वालिफिकेशन सबसे पहले क्या होता है, वो बॉडी कॉर्पोरेट नहीं होनी चाहिए। फर्म हो सकती है, ठीक है, फर्म कैन बी auditor, एक फर्म ऑडिट हो सकती है, लेकिन एक बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब होता है कंपनी। कंपनी, कई लोग बॉडी कॉर्पोरेट को अलग समझते हैं, बॉडी कॉर्पोरेट का मतलब होता है कंपनी जिसके आगे प्राइवेट लिमिटेड या फिर लिमिटेड लिखा हो, ठीक है, वो नहीं बना सकते। एलएलपी बना सकते हो। सर एलएलपी क्या होता है? एलएलपी इतना समझ लीजिए होता है ये पार्टनरशिप फर्म ही है, बस इसको क्या होता है, ये दिया हुआ है कंपनीज एक्ट के अंदर, इतना ही बहुत है आपके समझने के लिए, इससे ज़्यादा <coughs> डीप नहीं जा सकते, नहीं तो बहुत बड़ा टॉपिक है ये। कंपनी का कोई ऑफिसर नहीं होना चाहिए, जिस कंपनी का आप ऑडिट करने वाले हो उस कंपनी का एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए। आप, मैं auditor हूँ, मैं उसी कंपनी में तो मैं काम कर रहा हूँ, तो मैं उस कंपनी का ऑडिट नहीं कर सकता, ठीक है। पर पर्सन या फिर उसका रिलेटिव के पास कर्जा नहीं होना चाहिए, ठीक है। मेरा, मैं auditor हूँ मान लो, मेरा, मेरे रिलेटिव और क्या है, मेरा कोई पार्टनर अगर है, हम लोगों ने उस कंपनी से पाँच लाख से ज़्यादा कर्जा नहीं लिया होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, अगला क्या था पॉइंट हमारा, हाँ, गारंटी, जैसे कर्जा नहीं लेना, लिया होना चाहिए, या इसी का एक और पॉइंट है, मैंने या फिर मेरे पार्टनर ने कंपनी को गारंटी नहीं दी हुई होनी चाहिए किसी तीसरे के लिए। अगर किसी और ने लोन लिया है कंपनी से और उसके बदले मैं कंपनी को ये बोल रहा हूँ कि भाई अगर ये नहीं देगा ना तो मैं दूंगा, मैं उसका गारंटर नहीं होना चाहिए, ठीक है। <coughs> एक लाख से ऊपर का अमाउंट है, अगर एक लाख से नीचे का अमाउंट है, एक लाख तक का अमाउंट है तो कोई बात नहीं। नेक्स्ट पॉइंट, बाय the director, हमारा कोई बिजनेस रिलेशनशिप नहीं होना चाहिए, यानी मैं कोई काम धंधा कर रहा हूँ, कोई बिजनेस कर रहा हूँ, तो मेरे, मैं उस कंपनी से खरीद या बेच रहा हूँ वो सामान, ठीक है, तो मैं उसका auditor नहीं बन सकता। अब आप सोचोगे सर auditor कैसे, अगर किसी ने सोचा है तो ठीक है, नहीं सोचा तो बता देता हूँ मैं। सर auditor कैसे कहलाएगा, वो बिजनेस कैसे कर सकता है किसी के साथ? देखो दोस्तों होता क्या है, मान लो मैं सीए हूँ, मैं auditor भी हूँ, लेकिन कुछ कंपनियों को ना मैं ऑडिट नहीं करता, कुछ कंपनियों का, कुछ कंपनियों को मैं अकाउंटिंग के सर्विस देता हूँ। आप समझो, auditor काम सिर्फ ओपिनियन देना होता है, हम पहली क्लास से समझ रहे हैं। कुछ, कुछ कंपनियों का मैं auditor तो नहीं हूँ, सिर्फ अकाउंटिंग देता हूँ मैं उनको। मेरा बंदा जाता है, मेरा एम्प्लॉय जाता है, उसकी अकाउंटिंग करता है, debit credit profit and loss balance sheet बनाता है। बनाने का काम वैसे है नहीं मेरा, जिसका मैं ऑडिट करूंगा उसकी मैं बुक्स बना नहीं सकता, उसकी मैं बुक ऑडिट करता हूँ, और जिसकी बना रहा हूँ मैं बुक्स उसकी मैं ऑडिट नहीं कर सकता, ठीक है। यानी अगर मेरा किसी के साथ बिजनेस रिलेशनशिप है, किसी का मैं अकाउंटिंग का काम कर रहा हूँ, ठीक है, तो उसका मैं ऑडिट नहीं कर सकता, ठीक है। अगला क्या है कि अगर मैं या फिर मेरा कोई रिलेटिव डायरेक्टर है कंपनी में, तो भी मैं ऑडिट नहीं कर सकता। Person who is full in time, अगर मैं कहीं पे फुल टाइम जॉब कर रहा हूँ, फुल टाइम जॉब कर रहा हूँ, तो भी मैं auditor नहीं बन सकता। अगला क्या है, अगर कन्विक्टेड बाय कोर्ट, मैं किसी फ्रॉड के चक्कर में जेल चला गया, ठीक है, वहाँ मुझे सज़ा हो गई और उस सज़ा के दस साल तक मैं auditor नहीं बन सकता, ठीक है। नेक्स्ट, ये हमने सब एग्जाम्पल से समझा था, छोटे छोटे एग्जाम्पल से थे। Right of the company auditor, देखो राइट है और एक ड्यूटी होता है। राइट ये वो होता है कि मेरे पास राइट है, मैं करूँ क्या ना करूँ। ड्यूटी क्या होता है, <coughs> सॉरी, ड्यूटी क्या होता है कि मेरी ऑब्लिगेशन है कि मुझे करना ही करना है, ये मेरी ड्यूटी है, ठीक है। राइट, पहला राइट क्या होता है कि हमारे पास सारे books of account, voucher, bill, invoice सब कुछ देखने का राइट है कंपनी का। हमारे पास राइट है इंफॉर्मेशन मांगने का। इंफॉर्मेशन मतलब किसी बंदे से पूछताछ करने का कि हाँ भाई तू बता, मुझे ना चीज़ समझ में नहीं आ रही, तू ऐसे बता कि ये चीज़ कैसे हुई है। किसी एम्प्लॉय को पकड़ लिया आपने, डायरेक्टर को पक-, पूछ, पकड़ के पूछ लिया कि आप ये बताओ कि ऐसा कैसे हुआ, <coughs> ठीक है। मेरे पास है सब्सिडरी, जो जिस कंपनी का मैं ऑडिट कर रहा हूँ उसकी कोई सब्सिडरी है तो उसकी भी बुक्स को मैं चेक कर सकता हूँ, मंगवा सकता हूँ, लेकिन मैं अपनी कंपनी की मेरी कोई होल्डिंग है मैं उसकी नहीं बुक चेक कर सकता। ये इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, बट हाँ ये इतना याद रखना।
मैं जनरल मीटिंग जो कंपनी होगी, कंपनी की जो भी जनरल मीटिंग होती है साल में एक बार, जो मेन वाली होती है, वैसे तो बहुत सारी मीटिंग वो रख सकते हैं, <coughs> जनरल मीटिंग होती है शेयर होल्डर्स की, उस जनरल मीटिंग को मैं अटेंड कर सकता हूँ, मेरा राइट है, चाहे मैं खुद जाके अटेंड करूँ, चाहे मैं अपना एम्प्लॉय भेज दूँ, अपना कोई और पार्टनर भेज दूँ, ठीक है। Right to receive remuneration, obvious सी बात है भाई, फीस तो रिसीव करोगे ना, वो तो मेरा राइट है। अगला ड्यूटीज़, ड्यूटीज़ क्या मैंने बताया था, मेरा काम क्या है, ऑडिट करने के बाद मुझे रिपोर्ट तो सबमिट करनी पड़ेगी ना, तो सबमिट द ऑडिट रिपोर्ट। अगर कोई मुझे स्पेसिफाइड मैटर मिला है, सेक्शन में ना कुछ स्पेसिफाइड मैटर लिखे हुए हैं, जैसे कुछ लोन के रिगार्डिंग है मैटर, ठीक है, लोन का एग्जांपल ले रहा हूँ, एक मैटर है लोन का, तो लोन के बारे में आपको अलग से पूछताछ करनी है, अलग से उसके बारे में अपनी रिपोर्ट में लिखना है कि हाँ भाई इस बंदे ने इस लोन में कोई गड़बड़ी की है या नहीं की, ठीक है। अगर कोई और, कोई और एडिशनल कोई मैटर मिल जाता है मुझे, कुछ और फालतू की चीज़ें दिख जाती हैं, तो मुझे उस पर भी पूछताछ करनी है, ठीक है। Duty to sign audit report, obvious सी बात है, ऑडिट रिपोर्ट आप इशू करोगे तो उसको साइन भी तो करोगे ना दोस्त। Duty of auditor to attend audit committee, companies में बहुत सारी कमेटी बनती हैं, audit committee, audit remuneration committee, share holder committee, small share holder committee, और बहुत सारी कमेटी बनती है, बड़ी बड़ी कंपनी को, छोटी मोटी कंपनियों की नहीं। तो उसमें एक ऑडिट कमेटी होती है जिसका, जिस ऑडिट कमेटी का मतलब समझ लेना कि auditor की कमेटी, ये कंपनी में एक कमेटी बनाई जाती है, कंपनी के अंदर कंपनी के लोग बनाते हैं, मैनेजमेंट बनाता है, डायरेक्टर बनाते हैं, ठीक है, वही लोग इसके मेंबर होते हैं, तो इनकी मीटिंग भी मैं अटेंड कर सकता हूँ auditor. अगला क्या है, last, duty to attend general meeting, AGM, ये ड्यूटी भी है और ये क्या था, राइट भी था, हमने पढ़ा था। ऑडिट रिपोर्ट क्या होती है, देखो हमने क्या पढ़ा था यहाँ पे, टाइप्स ऑफ ओपिनियन बोल लो या फिर टाइप्स ऑफ ऑडिट रिपोर्ट बोल लो, ठीक है, कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है, आपको दोनों में यही चीज़ लिखनी है, यही कंटेंट लिखना है। ओपिनियन रिपोर्ट की जगह बस ओपिनियन कर देना, और जहाँ ओपिनियन है उसकी जगह रिपोर्ट कर देना, बस इतना करना, ध्यान रखना, ये क्वेश्चन आ सकता है आपका, ठीक है। हमने क्या पढ़ा था, दो तरह की ओपिनियन होती हैं, अनक्वालिफाइड और मॉडिफाइड। आपके कोर्स में क्या है, सिर्फ एक ये वाली है और एक ये वाली है, फिर भी मैंने आपको सारा समझा दिया था। अनक्वालिफाइड का मतलब है कि कोई भी दिक्कत नहीं है, सारी चीज़ें सही से बनी हुई हैं, लॉ के हिसाब से बनी हुई है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो हुए हैं, कंपनी एक्ट के सारे सेक्शन फॉलो हुए हैं, सब कुछ ठीक है, अनक्वालिफाइड। गड़बड़ियाँ हैं, मॉडिफाइड हैं, तो हम ये तीन चीज़ें भेजेंगे, इन तीन चीज़ ऐसे रिपोर्ट करेंगे। क्वालिफाइड क्या होता है कि बाकी सब तो ठीक है, लेकिन तीन चार छोटे छोटे पॉइंट है जिसमें मुझे डाउट लग रहा है, जिस जो गलत है, डाउट नहीं, जो गलत है, जैसे सेल्स में ये वाला बिल गलत है, लोन लिमिट से ज़्यादा ले रखा है, है ना, एग्जाम्पल लिया था हमने, तो ये हो गया क्वालिफाइड। एडवर्स यानी सब कुछ ही गलत है, यानी मोटा मोटा बहुत बड़ी बड़ी गलतियां गलत है, तो हम एडवर्स बिल्कुल उल्टी गलत रिपोर्ट देंगे कि हाँ भाई इसने सब बहुत गलतियां कर रखी हैं। डिस्क्लेमर का मतलब क्या होता है कि तब ये रिपोर्ट हम देते हैं या फिर ये ओपिनियन हम देते हैं जब हम गलतियाँ ढूंढ ही नहीं पाते, क्यों? क्योंकि कंपनी हमें गलतियाँ ढूँढने नहीं दे रही, तब हम डिस्क्लेमर रिपोर्ट देते हैं। ये बहुत रेयर केसेस में दी जाती है, <coughs> ठीक है, <coughs> जनरली ये रिपोर्ट नहीं दी जाती। तो आपके कोर्स में जनरली ये है और ये, आप ये दोनों याद कर लोगे, आपके लिए सफिशिएंट है। अगला appointment of auditor. Appointment of auditor, पहला auditor कौन अपॉइंट करता है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करता है, जब कंपनी बनती है उसका तीस दिन के अंदर अंदर, ठीक है। <coughs> और ये कहाँ तक, कब तक auditor रहेगा? उस साल के आने वाले तीस सितंबर तक, यानी उस साल के आने वाले एजीएम तक। सब्सिक्वेंट auditor उस एजीएम पे जो पहली एजीएम होगी <coughs> उसमें दूसरा auditor चुना जाएगा, वो चाहे पहले वाला हो सकता है चाहे कोई और भी हो सकता है, ठीक है। वो होता है सब्सिक्वेंट auditor, जो उस साल चुना, मतलब उस एजीएम में जब सबसे पहले एजीएम आ जाएगी ना, आएगी ना तीस सितंबर को, उस एजीएम में जो चुना जाएगा उसे बोलेंगे सब्सिक्वेंट auditor, ठीक है। वो सब्सिक्वेंट auditor अगले पाँच साल तक के लिए auditor रह सकता है, कोई दिक्कत नहीं। आप बीच में निकालना चाहे कंपनी वो बात अलग है, लेकिन उसको बार बार हर साल अलग चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सब्सिक्वेंट auditor हो गया। ये हमने सारा समझा था कैसे कैसे कितने कितने सालों तक रह सकता है। टर्म क्या होती है, एक बार बन गए तो जैसे हमने अभी मैंने बोला कि पाँच साल तक रह सकता है, अगर वो इंडिविजुअल है, मैं अकेला auditor हूँ तो मैं पाँच साल तक लगातार auditor रह सकता हूँ। और मेरी अगर मैंने फर्म बना रखी है तो मैं पाँच दूनी दस, यानी दो टर्म <coughs> दस साल तक मेरी फर्म auditor बन सकती है किसी कंपनी की। अगला क्या है, रीअपॉइंटमेंट। जो सब्सिक्वेंट auditor था ना, <coughs> मान लो इसी बंदे को जो हमने तीस दिन के अंदर अपॉइंट करा था, उसी को हम सितंबर में जो पहली एजीएम होगी उस दिन इसी बंदे को अगर हम अपॉइंट करना चाहते हैं तो क्या क्या होना चाहिए उस बंदे के पास? वो किसी और सेक्शन में डिस्क्वालीफाई नहीं होना चाहिए, <coughs> उसने अपने ना, ना करने का नोटिस नहीं दिया होना चाहिए कि भाई मैं नहीं करूँगा इस साल से। अगर उसने ये बोल दिया तो वो नहीं बन सकता। तीसरा, एस कंपनी ने खुद एक रेजोल्यूशन पास कर दिया कि भाई ये नहीं बनेगा, <coughs> इसकी जगह ये बनेगा। इन तीन केसेस में जो पुराना बंदा है वो नहीं बनेगा, कोई दूसरा बंदा बनेगा, ठीक है। बस इतना सा पॉइंट है। रिमूवल ऑफ auditor में हमने समझा था कि auditor को निकाल भी सकते हो और auditor अपना रेजिग्नेशन भी दे सकता है। निकालना होगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट को हमें <coughs> एक फॉर्म फाइल करना होगा। फॉर्म मैंने बताया था आपको ए डी टी टू, ठीक है। और auditor को रीजनेबल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, मतलब उससे पूछा जाएगा कि हाँ भाई तुझे निकाले ना निकाले, उसकी भी तो बात पूछेगा ना गवर्नमेंट। अगर रेजिग्नेशन देना है तो auditor खुद लिखित में रिजाइन दे देगा कि हाँ भाई मैं रिजाइन दे रहा हूँ, ठीक है, मैं नहीं कर, मैं नहीं बन रहा अगले साल से उसका auditor. वो अपनी जो भी उसको रीज़न होगा रिजाइन देने का, वो अपना रीज़न बता देगा।
चलो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं यहाँ से। लाइबिलिटीज ऑफ कंपनी auditor. देखो दोस्त, लाइबिलिटी क्या होती है? लाइबिलिटी दो प्रकार की होती है जनरली, सिविल लाइबिलिटी और क्रिमिनल लाइबिलिटी। ठीक है, सॉरी। अब सिविल लाइबिलिटी क्या होती है सर, क्रिमिनल लाइबिलिटी क्या होती है, पहले एक बार मोटा मोटा समझ लेते हैं। देखो सिविल लाइबिलिटी वो लाइबिलिटी होती है कि गलती हो गई या गलती कर दी बट वो कहीं पे लिखा नहीं हुआ, किसी एक्ट में स्पेसिफिकली नहीं लिखा हुआ। ठीक है, ऐसा कोई नहीं बताएगा जो हम अभी जनरल साइंस में पढ़ रहे हैं। जो बुक में लिखा है वो भी पढ़ेंगे, लेकिन आपके दिमाग में एक प्रॉपर एक, अ, नॉलेज होनी चाहिए कि हाँ भाई एक्चुअल में होता क्या है। बुकिश लैंग्वेज, अ, नॉलेज तो अलग बात है, लेकिन आपको पता भी होना चाहिए कि एक्चुअल में क्या होता है। ठीक है, बुकिश लैंग्वेज तो आप रट के आज लिख दोगे, लिख दोगे, कल को कोई पूछ लेगा तो क्या बताओगे। ठीक है, <coughs> तो सिविल, अ, लाइबिलिटी वो होती है कि जब कोई ऐसी गलती हो जाए जो किसी एक्ट में नहीं लिखी हुई, आपने कोई काम करना था आपने नहीं किया, कोई बात नहीं, नहीं किया तो नहीं किया, ठीक है, किसी एक्ट में थोड़ी लिखा है कि हाँ भाई ये काम कर दिया तो कुछ हो जाएगा। क्रिमिनल लाइबिलिटी ये होती है कि कुछ किसी एक्ट में किसी धारा में लिखा हुआ है कि अगर आपने ये चीज़ कर दी ना तो आपको इतनी पेनल्टी लग जाएगी, इतना घाटा होगा और इतना आपको पैसे या फिर जेल होगी। जैसे आप कह लो चोरी करना, चोरी करना तो आईपीसी में लिखा हुआ है, चोरी की सजा होती है। मर्डर कर देना, कर मत देना, <laughs> पॉइंट is कि वो क्रिमिनल लाइबिलिटी हुई, वो किसी ना किसी एक्ट में लिखी हुई है। तो कंपनीज एक्ट में भी कुछ कुछ जगह चीज़ें दे रखी हैं, पेनल्टी दे रखी हैं कि ऐसी गलती होगी तो इतनी पेनल्टी लगेंगी, तो वो हमारी क्रिमिनल लाइबिलिटी में आ जाएगा। ठीक है, मोटा मोटा इतना डिफरेंस है। <coughs> सॉरी, अब सिविल लाइबिलिटी में भी दो लाइबिलिटी आती हैं, एक आता है लाइबिलिटी ऑफ नेग्लिजेंस, एक आता है लाइबिलिटी ऑफ मिसफीजेंस। ठीक है, अब लाइबिलिटी ऑफ नेग्लिजेंस, देखो नेग्लिजेंस वर्ड से आपको पता चल रहा होगा दोस्त, नेग्लेक्ट कर दिया कि ठीक है यार नहीं कर रहा चेक इसको, ये तो सिंपल चीज़ है, इसमें गड़बड़ियाँ नहीं होंगी, इसमें चेक ही नहीं करा, ठीक है, ध्यान ही नहीं दिया, नेग्लेक्ट कर दिया, तो वो आ जाएगा हमारा लाइबिलिटी ऑफ नेग्लेक्ट। उसकी वजह से, उस नेग्लिजेंसी की वजह से जो भी घाटा होगा, जो भी कंपनी में प्रॉब्लम आएँगे, घाटा हो जाएगा, रिपोर्टिंग सही से नहीं होगी, आपने गलतियाँ नहीं ढूंढ के दी, ऐसी गलतियों में आपको, ऐसी गलतियों को बोलते हैं अपना लाइबिलिटी ऑफ नेग्लिजेंस। उस टाइम जो घाटा होगा और उस घाटे को भरपाई करनी होगी उसे बोलेंगे लाइबिलिटी। नेग्लिजेंस के लिए लाइबिलिटी, आपने नेग्लिजेंस किया उसके लिए लाइबिलिटी, ठीक है। जैसे इसमें क्या बोला है कि auditor को ना भाई रीजनेबल केयर और डिलिजेंस यानी मेहनत से, केयरफुली और मेहनत से काम अपना करना है, अपना ऑडिट करना है, ठीक है। अगर वो ये नहीं करता, नेग्लिजेंस करता है, तो जो घाटा होगा, ठीक है, <coughs> अगर कोई भी लॉस होगा वो auditor को सफ़र करना पड़ेगा, auditor को वो लॉस भरना पड़ेगा। सिंपल। मिसफीजेंस, मिसफीजेंस होता है <coughs> कि आपने जानबूझ के नहीं किया, ये तो ये हुआ कि आपने छोड़ दिया गलती से, आपने जानबूझ के ही नहीं किया, ठीक है, कि हाँ इसकी वजह से ना मैं ये फ़ायदा उठा लूँगा, ये मैं नहीं कर रहा चेक, आपने जानबूझ से कोई चीज़ नहीं करी, वो आता है आपका मिसफीजेंस में। हमने याद है स्टार्टिंग में एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था गलती से मिस्टेक वाला, बहुत फर्स्ट या सेकंड, सेकंड क्लास में शायद पढ़ा था, सेकंड थर्ड क्लास में, तो वहाँ यहाँ पे वही बात आ जाती है, ये गलती से मिस्टेक हो गया, ये जानबूझ के हो गया, ठीक है। <coughs> दोनों ही केस में आपको जो भी लॉस होगा वो भरना पड़ेगा। अब देखो इसमें आपको वर्ड कौन सा ध्यान रखना है, मिसफीजेंस इंप्लाइज रॉन्ग डन, ये है मेन पॉइंट। रॉन्गली आपने गलत किया है, आपने जानबूझ के गलती की, यहाँ पे तो आपने छोड़ दिया, चलो यार छोड़ दिया, करा ही नहीं, यहाँ पे आपने गलती की जानबूझ के। <coughs> I am sorry यार, ये खांसी पता नहीं कब जाएगी दिल्ली के पोल्यूशन की। देखो जैसे एग्जांपल देता हूँ, मान लो हम बार बार सेल्स का एग्जांपल ले रहे हैं ना, मान लो सेल्स में ना वो मैंने बिल पढ़ा था ना, बिल पिछली क्लास में एक बिल था जो हमने ये पढ़ा था ना, मान लो सेल्स का बिल चालीस नंबर गलत था, ठीक है, जो हमने क्वालिफाइड रिपोर्ट दी थी। अब मान लो इस बिल को ना मैंने क्या किया, मैंने कहा ठीक कर दिया, मैंने कहा वो मैनेजमेंट इधर आ, ये देख तुमने ना गलत कर रखा है, ये मैं ठीक कर रहा हूँ, ठीक है, एक करोड़ का हिसाब किताब है, दो लाख मेरे अकाउंट में डाल दिया, <coughs> समझ रहे हो, यानी मैंने उसकी गलती जानबूझ के ठीक कर दी। तो कभी जो हमने काम जानबूझ के किया होगा ना वो आएगा मिसफीजेंस में, उसकी वजह से जो घाटा होगा वो फिर auditor की लाइबिलिटी बनेगी, ठीक है दोस्त, ये हो गया। देखो जो भी फाइनेंशियल घाटा होगा कंपनी को तो वो गिल्टी माना जाएगा, मतलब गिल्टी मतलब उसके लिए हमें जिम्मेदार ठहरा जाएगा और हमें पेनल्टी भरनी होगी। अब आता है क्रिमिनल लाइबिलिटी। क्रिमिनल लाइबिलिटी मैंने पहले बता दिया, किसी एक्ट में क्रिमिनल लाइबिलिटी कहीं थोड़ी थोड़ी आपको लगेगी मिसफीजेंस की तरह, इसकी तरह, ठीक है, बस इसमें क्या है, ये भी जानबूझ के की जाती है, क्रिमिनल लाइबिलिटी भी एक तरह से जानबूझ के ही होती है, मतलब सॉरी क्रिमिनल लाइबिलिटी में वो जानबूझ के भी हो सकती है, गलती से भी हो सकती है, लेकिन वो कहीं ना कहीं लिखा हुआ है, किसी एक्ट में लिखा हुआ है कुछ गलतियां कि अगर ये गलती करोगे तो इतनी पेनल्टी लगेगी, ठीक है दोस्त।
जैसे कि missed statement in prospectus, prospectus का सेक्शन था, मतलब सेक्शन जानने की आपको ज़रूरत नहीं है, सेक्शन 34। प्रोस्पेक्टस क्या होता है सर, अब ये बताना पड़ेगा। जब कंपनी अपने शेयर वगैरह इशू करती है, ठीक है, <coughs> आईपीओ लाती है, जिनको नहीं समझ में आ रहा बता देता हूँ। जैसे अभी नॉर्मल मैंने कंपनी खोल दी कि Ajay and associate private limited, ठीक है, अब मेरी कंपनी धीरे धीरे बड़ी हो गई, 100 करोड़ की हो गई, तो अब मैं उसको लिस्ट करवा रहा हूँ स्टॉक एक्सचेंज में, ताकि मेरे शेयर मार्केट में मेरी कंपनी का शेयर बिके और आ, खरीदे जाएं, ठीक है, खरीदे जाएं, बेचे जाएं। तो उस टाइम पे ना एक प्रोस्पेक्टस इश्यू होता है, ठीक है, उस की लिस्टिंग होने से पहले, शेयर मार्केट में लिस्ट होने से पहले प्रोस्पेक्टस इश्यू होता है, जिसमें ये सारे बेसिक बेसिक डिटेल होती है, कंपनी में कौन डायरेक्टर कौन है, कितने आ, कौन मैनेजर हैं, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कौन है, कंपनी ने लास्ट चार सालों से क्या काम किया है, बैलेंस शीट में कितना प्रॉफिट आया, कितनी ग्रोथ हुई है, सारी चीज़ें उसमें लिखी होती हैं। उसी को देख के तो बंदा <coughs> नई कंपनी का शेयर खरीदेगा ना। <coughs> जब आईपीओ आता है, अगर ये वर्ड आपको समझ में नहीं आ रहे तो मोटा मोटा समझ लीजिए, जब कंपनी को शेयर मार्केट में लिस्ट होना होता है ताकि उसका शेयर खरीदे बेचे जाएं, ठीक है, स्टॉक एक्सचेंज पे, तो उस टाइम एक प्रोस्पेक्टस इश्यू होता है जिसमें सारी कंपनी की जानकारी होती है। उस जानकारियों में से अगर आपने कुछ गलतियां कर दी तो आप पे पेनल्टी लगेगी, ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है दोस्त। दूसरा पॉइंट क्या है, नॉन कंप्लायंस। auditor ने ना कोई कंप्लायंस नहीं करा। क्या कंप्लायंस नहीं करा? सेक्शन 143, 144, 145, 139 हमने पढ़ा था अपॉइंटमेंट का। सेक्शन जाने की जरूरत नहीं है, आप इसकी जगह पता क्या लिख सकते हो, वैसे मैं सेक्शन पहले बता देता हूँ फिर बताता हूँ इसकी जगह आप क्या लिख सकते हो। 143 था आपका, जो हमने ड्यूटीज पढ़ी थी ना, पावर, ड्यूटीज एंड राइट, ठीक है। 144 किसका था? 144 था आपका, 144 हटाई दो यार ये, क्योंकि ये आपको पढ़ाया नहीं है तो ये सम, समझाऊंगा तो देर मुश्किल हो जाएगी। 145 है रेमुनरेशन का, फीस का, मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको याद रहे, ठीक है। तो अगर एक auditor ने जो उस पर सेक्शन अप्लाई होते हैं वो उनको ध्यान नहीं रखा, उनके हिसाब से काम नहीं करा, तो भी उसको क्रिमिनल लाइबिलिटी माना जाएगा। अब देखो आप यहां से ना इन सबको काट के ना एक लाइन लिख सकते हो, विद, विद के बाद <coughs> प्रोविजंस provisions of Companies Act 2013 as applicable. आप इसको छोड़ के अगर आपको सेक्शन ध्यान नहीं रहते तो आप ऐसे ले सकते हो कि as per the provision of Companies Act, जो भी कंपनी एक्ट के प्रोविजन auditor पे लागू हैं, अगर उसने वो नहीं निभाए तो उसे भी क्रिमिनल लाइबिलिटी माना जाएगा। ठीक है। <coughs> तीसरा, फेलियर टू असिस्ट इन्वेस्टिगेशन। अब देखो ये क्या होता है ना, ये भी बड़ा टर्म आ गया, अब दोबारा इसको समझाना पड़ेगा पूरा। देखो कई बार क्या होता है ना, जब लगता है ना गवर्नमेंट को या फिर कोर्ट को किसी ने शिकायत कर दी तो वो ऑर्डर पास करती है इन्वेस्टिगेशन करने का। सेक्शन 231 है इसका, 231, 232, 232, हाँ शायद यही सेक्शन है। तो सरकार या फिर गवर्नमेंट या फिर कोर्ट ऑर्डर देती है कि इस कंपनी का ना इन्वेस्टिगेशन करवाओ, इसमें गलतियाँ हो रही हैं कुछ, ये कंपनी ढंग से काम नहीं कर रही, कुछ फ्रॉड कर रही होगी। तो जब वो इन्वेस्टिगेशन चल रही होगी तो कोर्ट ने जिस auditor को या फिर किसी भी एक बंदे को इन्वेस्टिगेशन करने के लिए भेजा होगा, उस बंदे को कंपनी के लोगों का दायित्व बनता है कि वो उसको असिस्ट करें, उसको सारी जानकारी दें। अगर कंपनी के लोगों ने इन्वेस्टिगेशन के दौरान उस कोर्ट के अपॉइंटेड बंदे को असिस्ट नहीं करा, जानकारी नहीं दी, तो उसके भी क्रिमिनल लाइबिलिटी माना जाएगा। समझ में आ गया? तो दोस्त देखो और भी पॉइंट है, और भी बहुत सारे पॉइंट है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखना, कई बार क्या होता है ना, सीधा क्वेश्चन ना इस पे आ जाता है, मिस स्टेटमेंट इन प्रोस्पेक्टस। सर तो आपने वो क्यों नहीं करवाया, इसके बारे में पूरा क्यों नहीं करवाया? देखो दोस्त, अगर ये आ जाए तो आपको ना ये पूरा लिख देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको लिखना है ये वाली लाइन, यानी दिख रहा है मिस स्टेटमेंट ऑफ, नहीं ऑफ नहीं, इन प्रोस्पेक्टस, बस। इसके इसी डेफिनेशन में बीच में ये लाइन डाल देनी है, आपका ये पूरा क्वेश्चन प्रोस्पेक्टस वाला क्वेश्चन आ जाए, वो बन जाएगा। तो ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट है, ये क्रिमिनल लाइबिलिटी भी आ सकता है और ये भी आ सकता है, सिर्फ इसके ऊपर भी आ सकता है, प्रोस्पेक्टस के ऊपर भी, ठीक है, ध्यान रखना, मैं बता रहा हूँ आपको। अब अगर क्रिमिनल लाइबिलिटी हुई तो बहुत तरीके की पेनल्टी लगती हैं, बहुत तरीके की पेनल्टी होती है। पेनल्टी होती है, देखो हमें अभी कौन सी पेनल्टी पड़ रहा है, 447 की, ये सबसे मेन पेनल्टी होती है जो इन जनरल सेंस में लगती है। कंपनीज एक्ट में बहुत जगह एक एक चीज़ पे पेनल्टी है, हर सेक्शन पे पेनल्टी है कि इस सेक्शन में नहीं करा तो इसकी कितनी पेनल्टी होगी, हर एक टॉपिक पे पेनल्टीज दी हुई हैं। तो आपको एक एक पेनल्टी याद रखने की ज़रूरत नहीं है। हम एक सबसे बड़ी पेनल्टी याद कर रहे हैं जो आपको लिखनी है। क्रिमिनल लाइबिलिटी का क्वेश्चन आ जाए या फिर प्रोस्पेक्टस का क्वेश्चन आ जाए तो आपको ये लिखना है और साथ में ये पेनल्टी लिखनी है। <coughs> पहले मैं पढ़ा देता हूँ, फिर बताता हूँ आपको कैसे क्वेश्चन में, आ, पे, आ, पेपर में कैसे क्वेश्चन करना है इसका। पेनल्टी देखो, अगर फ्रॉड, क्रिमिनल लाइबिलिटी हम जानबूझ के फ्रॉड करते हैं ना कंपनी में, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि मैंने जानबूझ के उसका वो सेल्स का बिल ही नहीं करा चेक, या फिर उसको ठीक करवा दिया और कल को पता चल गया, हो सकता है मेरी ही चीज़ कल को पता चल जाए, मेरे बाद अगले साल कोई और auditor आए <coughs> वो ढंग से देख ले, वो पिछले वाले auditor की गलती निकाल दे तो मेरा केस खुल जाएगा कि यहाँ पे पिछले वाले auditor ने ना गलतियाँ की थी, उसने जानबूझ के ना सही करवाई थी चीज़ें, बिल में हेरा फेरी करवाई थी, ठीक है। मान लो अगर ऐसा कुछ हो जाता है, गलती पकड़ी जाती है फ्रॉड की, <coughs> तो सबसे बड़ा सेक्शन है ये, इसमें पेनल्टी कैसे कैसे लग सकती है। देखो अगर वो फ्रॉड जो मैंने वो बिल बचाया है, जितने का वो बिल का फ्रॉड करा है, वो फ्रॉड 10 लाख से या 10 लाख या 10 लाख से ऊपर है, या फिर 1% ऑफ टर्नओवर है। मान लो टर्नओवर थी उस कंपनी की 100 करोड़, तो 100 करोड़ का 1% कितना हुआ, 1 करोड़, ठीक है। फ्रॉड 10 लाख का है या फिर 1 करोड़ है, ठीक है, जो भी कम है, जो भी छोटा वाला अमाउंट है, अगर ठीक है, तो अब 10 लाख और 1 करोड़ में छोटा वाला अमाउंट कौन सा हुआ, 10 लाख। तो अगर 10 लाख भी है तो ये वाली पेनल्टी लगेगी, ठीक है। मान लो ये होता अमाउंट 100 करोड़ की जगह होता 100 लाख, और 100 लाख का 1% कितना हो जाता, 1 लाख, ठीक है। अब 1 लाख छो-, अब हमें लोअर देखना है, 1 लाख छोटा है कि 10 लाख छोटा है, 1 लाख छोटा है, तो अगर 1 लाख भी हो गया तो भी ये वाली पेनल्टी लग जा, लग सकती है, ठीक है।
टेंशन ना लो, अभी थोड़ा समझ नहीं आ रहा होगा, मैं थोड़ा और इलेबोरेट करता हूँ इसको और यही बताऊंगा लिखना कैसे है। तो अगर ये हुआ, मोटा मोटा मान के चलो, अगर देखो अगर आप ना ये भूल भी जाते हो ना तो भी दिक्कत नहीं है अभी के लिए, वैसे तो मैंने बता दिया आपको, भूल भी जाते हो तो भी दिक्कत नहीं है, बताऊंगा बताऊंगा, टेंशन ना लो। अभी के लिए मान के चलो अगर फ्रॉड 10 लाख या 10 लाख से ऊपर का हुआ तो आपको जेल हो सकती है 6 महीने से लेकर 10 साल तक की, साथ में पेनल्टी भी लग सकती है। देखो और भी है एंड भी है, जेल भी हो सकती है और पेनल्टी पैसे ही भरने पड़ सकते हैं, या हो सकता है सिर्फ जेल हो जाए, या हो सकता है सिर्फ पेनल्टी भरनी पड़े, ठीक है। और भी है एंड भी है, यानी दोनों हो सकती है या फिर कोई एक भी लग सकती है। तो जेल कहाँ से कहाँ तक है, 6 महीने से 10 साल तक है। और पेनल्टी कितनी लग सकती है, 3 गुना, जो भी फ्रॉड किया उस अमाउंट का 3 गुना पेनल्टी लग सकती है। 10 लाख का फ्रॉड करा उसने आपसे 30 लाख मंगवा लिए, पेनल्टी 30 लाख लगा दी, ठीक है। अगला पॉइंट सर, अगर 10 लाख से नीचे का अमाउंट हुआ तो क्या होगा? अगेन वही कंडीशन कि अमाउंट 10 लाख से नीचे हुआ या फिर 1% ऑफ टर्नओवर हुआ, जो भी लोअर होगा उस केस में जेल आपको अब 5 साल तक के लिए हो सकती है। हो सकता है कि <coughs> 2 महीने की भी हो, लोअर लिमिट तो दे नहीं रखी, यहाँ पे लोअर लिमिट 6 महीने दे रखी है, यहाँ पे लोअर लिमिट नहीं दे रखी, तो 5 साल तक की जेल हो सकती है। हो सकता है वो 1 महीने की जेल करवा दे, 2 महीने करवा दे, 2 साल के लिए करवा दे। <coughs> कोर्ट, कोर्ट जब कोर्ट के पास केस जाएगा और फाइन लगेगा, सॉरी कोर्ट के पास नहीं, आरओसी, वो फिर कोर्ट के पास ही चला जाता है केस, और फाइन लग सकता है 50 लाख तक का, ठीक है। अब दोस्तों एक बात जान लो, ये सेक्शन ना और भी बड़ा है, इसमें और भी 2-3 पॉइंट हैं, ठीक है, बहुत बड़े बड़े पॉइंट है, वो हम नहीं पढ़ रहे हैं। आपकी बुक में पता कितना दे रखा है, आपकी बुक में ना 10 ईयर में, 10 ईयर में सिर्फ ये दे रखा है कि 447 में पेनल्टी आपकी लग सकती है 10 लाख 10 साल तक के लिए, बताओ सिर्फ इतना दे रखा है। तो अगेन लास्ट क्लास की तरह इस क्लास में भी बहुत पॉइंट्स हैं, बहुत सारे पॉइंट्स हैं, लेकिन हम इतनी चीज़ें हैं, हमें इतनी पेपर में आती हैं और हम इतनी पढ़ रहे हैं। यही बात मैंने लास्ट क्लास में बोली थी, यही बात इस क्लास में भी बोल रहा हूँ। अगेन चीज़ें इतनी हैं, वैसे तो बुक में दे ही नहीं रखी आपके du की बुक में, वैसे पढ़ने को चीज़ें इतनी सारी हैं, आता कभी-कभी पेपर में इतना सा है और हम इतना पढ़ रहे हैं, इतना पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो जितना मैं पढ़ा रहा हूँ वो मोर देन सफिशिएंट है, उससे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। <coughs> अगर कोई चाहता है सेक्शन खोल के पढ़ना, आप गूगल पर सेक्शन करोगे 447 ऑफ कंपनीज एक्ट, तो आपको ये <coughs> लिखा हुआ मिल जाएगा, इसमें 2-3 पॉइंट और होंगे वो भी दिख जाएगा, ठीक है। <coughs> अब देखो दोबारा बता देता हूँ, क्रिमिनल लाइबिलिटी का क्वेश्चन आया या फिर प्रोस्पेक्टस का क्वेश्चन आया तो आपको ये वाला चीज़ भी लिखना है और साथ में ये पेनल्टी भी लिखनी है। इस पेनल्टी में जितना आपसे याद हो ना दोस्त उतना लिख देना, <coughs> जरूरी नहीं है कि सारा कुछ लिखना है क्योंकि आपके बुक में उतना दे नहीं रखा। <coughs> सॉरी। <coughs> ठीक है, तो इस पेनल्टी में से जितना भी याद हो दोस्त उतना लिख देना। अगर आप सिर्फ ये ऊपर ऊपर वाला लिख देते हो ना कि किस सज़ा हो सकती है दस, छः महीने से दस साल और पेनल्टी ले सकती है तीन गुना, इतना भी काफ़ी होगा। लेकिन ये पूरा अगर आप लिख दोगे तो, और ऐसे लिख दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, आपको ऐसा लिखना, थ्योरी बना के नहीं लिखनी, ऐसा खुला खुला लिख दोगे penalty of for fraud section ना भी लिखो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और ऐसे एक लाइन में लिख दिया, फिर उसके नीचे ये लिख दिया, फिर उसके नीचे और करके दो लाइन छोड़, एक लाइन छोड़ के और करके लिख दिया, फिर एक लाइन छोड़ के आपने ये वाली लाइन लिख दी, फिर दो लाइन छोड़ के फिर आपने ये वाली लाइन लिख दी, फिर ऐसे एक लाइन एक एक लाइन छोड़ के आप ये सारा लिख सकते हो, ठीक है दोस्त। <coughs> चलिए।